और रक्षाबंधन के मौके पर हम अपनी बहनों से राखी बंधवाकर उसे रक्षा का वचन देते हैं, लेकिन घाटशिला में रक्षाबंधन की एक अनोखी परंपरा सालों से जारी है। यहां महिलाएं पेड़ों को राखी बांधती है। रक्षाबंधन के पर्व पर भी उन्होंने पेड़ों को राखी बांधी। देखिए ये रिपोर्ट।
हमारे जीवन का आधार है वो, करते प्राणवायु का संचार है वो। वो है तो धरा हमारी है सुरक्षित, वो नहीं तो हर सजीव हो जाए मृत। आओ इन पेड़ों को बचाएं, करें संकल्प इनकी रक्षा का, इनके साथ रक्षाबंधन मनाएं। भले ही आपने या हमने रक्षाबंधन के त्योहार अपने भाई बहनों के साथ मनाया हो, लेकिन घाटशिला की चाकुलिया की बहनों ने यह त्योहार मनाया पेड़ पौधों के साथ। पर्यावरण रक्षक के तौर पर पहचान बनाने वाली पद्मश्री जमुना टुडू ने अपने सहयोगियों और वन रक्षा समिति की बहनों के साथ मिलकर सुनसुनिया के जंगलों में रक्षाबंधन का महा त्योहार मनाया। पेड़ बचाने को लेकर चिपको आंदोलन तो होते रहे, लेकिन पेड़ों के साथ रक्षाबंधन, इस पर जमुना टुडू बताती हैं।
और रक्षाबंधन का दिन मैं पेड़ में राखी बांधती हूँ और संकल्प लेती हूँ जो जिस दिन मेरा शरीर में जान चलते रहेगी उतन, उतना दिन मैं जंगल को बचाते रहूँगी और मैं आगे भी बचाते रहूँगी और जंगल के लिए मैं अपना जान तक को दे दे, दे दूँगी, लेकिन मैं जंगल जरूर बचाऊंगी।
कार्यक्रम इतना खास था कि वन विभाग के आला अधिकारी भी खुद को यहां आने से नहीं रोक पाए, जिसके लिए विभाग हमेशा प्रयासरत रहा है। उस पर्यावरण को बचाने के लिए ग्रामीण खुद जागरूक हो जाएं तो विभाग के लिए इससे बड़ी उपलब्धि भला क्या होती। कई जनप्रतिनिधि भी इस मौके पर आए, कई समाजसेवी भी थे।
अपनी बहन की रक्षा करता है, उसी तरह हम सभी का ये कर्तव्य है कि हम पेड़ों की रक्षा करें। पेड़ जो जीवित तो हैं बट बोल नहीं सकते, चल नहीं सकते। हमें ये प्रयास करना चाहिए कि बिना उनके बोले, बिना उनके चले ही हमें उनके तकलीफ को समझना है, उनके संवर्धन एवं संरक्षण का प्रयास करना है।
और पेड़ पौधों के प्रति संवेदनशील होकर के उनकी रक्षा अवश्य करें, क्योंकि पेड़ रहेंगे तो हम जिंदा रहेंगे।
जो पेड़ बचाओ और जीवन बचाओ का जो अभियान है, ये हम लोगों के विगत पच्चीस सालों से या बीस सालों से चल रही जो जमुना दीदी के द्वारा आरंभ की गई थी, और हमें हमेशा यही मतलब प्रयास रहेगा कि हमें आगे पेड़ लगाना है, चाहे वो बर्थडे हो, चाहे वो किसी का आपका एनिवर्सरी हो, उसमें हम लोग आपका एक पेड़ लगाएं।
इस कार्यक्रम में महिलाएं बढ़ चढ़कर शामिल हुई तो जमकर गीत भी गाए गए, नृत्य भी हुआ, मांदर भी बजा। फिर एक भाई की तरह पेड़ की आरती उतारी गई, जिसके बाद सभी ने पेड़ों को तिलक लगाकर राखी बांधी और एक दूसरे का मुंह मीठा कराया।
अनूठा कार्यक्रम था, इससे लोगों को प्रेरणा मिलेगी जंगल बचाने के लिए। यह हर व्यक्ति के लिए बहुत जरूरी है।
रक्षा करते हैं, वो हम लोग बहुत दिन से ही करते हैं। वो हम लोग भाई बहन जैसे मानते हैं। इसके चलते हम लोग जंगल को अपना मतलब अपना परिवार जैसे जैसे हम लोग समझते हैं। इसके चलते वो हम लोग हर दिन हर साल हम लोग रक्षा करते रहेंगे और ये कार्यक्रम हम लोग करते रहेंगे।
यहाँ की सभी बहनों ने इन पेड़ों को अपना भाई माना है, क्योंकि ये पेड़ उनके और उनके बच्चों की रक्षा करते हैं, उन्हें प्राणवायु देते हैं। ये सोच इस रक्षाबंधन पर दूर दूर तक जाए और लोग पेड़ों की रक्षा करें, यही संदेश देने की कोशिश इस कार्यक्रम के जरिए की गई। news eleven Bharat के लिए घाटशिला से प्रभंजन कुमार की रिपोर्ट।